रनवीर सिंग बॉलिवूर्ड इंडस्ट्री के उन नामों में से हैं जिनको कोई भी रोल दे दो वो उसे पूरी शिद्दत से निभाते हैं पद्मावत बाजी राओ मस्तानी में रोयल अंदाज हो या फिर पहली फिल्म बैंड बाजा बारात का सीधा सा लड़का वो सब में फिट रहे सिर्फ यही नहीं रनवीर सिंग अपने फैशन सेंस के लिए भी काफी मशूर है आक्टर के अतरंगी कपड़े हर बार लोगों का ध्यान खीचने में काम्याब रहते हैं चाहे वो कैजूल आउटिंग हो या फिर एयरपोर्ट लुक रनवीर के कपड़े हमेशा ही लाइम लाइट में चाहे रहते हैं उनकी फैन फॉलोइंग भी काफी तगड़ी है लोग उनकी एक जलक पानी के लिए बेताब रहते हैं लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि एक वक्त ऐसा भी था जब रनवीर सिंग खुद भी एक अक्टरिस के बहुत बड़े वाले फैन थे उनके लिए रनवीर की दिवानगी कुछ हिसकदर थी कि वो फिल्म के सेट पर उनकी शूटिंग देखने भी पहुँच गए थे वो एक्टरिस थी रवीना तंदन लेकिन इन सब में सबसे मज़ेदार बात ये है कि जब रनवीर फिल्म सेट पर पहुँचे थे तब रवीना तंदन ने उन्हें फिल्म के सेट से बाहर निकलवा दिया था दरसल ये किस्सा उस दौरान का है जब साल 1994 में फिल्म होरा की शूटिंग चल रही थी उस वक्त रनवीर महज आट-नो साल के थे और वो उस फिल्म की शूटिंग देखने गए थे उस वक्त रवीना और अक्षे की फिल्म के गाने टिप टिप बरसा पानी की शूटिंग जूहू में चल रही थी ऐसे में रवीना जब गाने की शूटिंग कर रही थी रनवीर सिंग उनकी खुबसूरती से अपनी नजरे हटा ही नहीं पा रहे थे वो बस एक तक उन्हें देखे ही जा रहे थे इस बात का खुलासा रनवीर सिंग ने खुद भी एक इंटरिव्यू में किया है इंटरिव्यू में रनवीर सिंग ने बताया कि जब वो आठ साल के थे तब अपने कनाड़ा से आए एक कजिन को लेकर रवीना तंडन और अक्षे कुमार की फिल्म की शूटिंग देखने गए थे उस वक्त रवीना और अक्षे की फिल्म के गाने की शूटिंग जुहू में चल रही थी रवीना पीले रंग की शिफॉन की साड़ी में बारिश में भीग कर डांस कर रही थी तब ही रवीना ने उन्हें देखा और कहा कि ये अजनभी भच्चा कौन है जो मुझे लगातार घूर रहा है इसे सेट से बाहर निकालो। इसके अलावा रणवीर ने ये भी बताया कि सेट से बाहर निकाले जाने की वज़ा से वो काफी दुखी हो गए थे जिसके बाद अक्षे कुमार आए और उनके अजीब से हेर कट की तारीफ करने लगे तभी से रणवीर सिंग अक्षे कुमार के बेहत बड़े फैन बन वहीं जब रणवीर के इस इंटिव्यू के बारे में रवीना को पता चला तो उन्होंने हाली में एक इंटिव्यू में कहा कि रणवीर बहुत शितान है वो मुझे हमेशा इस बात को लेकर छेड़ते रहते हैं मैंने उन्हें बाहर जाने को इसलिए कहा क्योंकि मैं उस समय टिप टिप बरसा गाले की शूटिंग कर रही थी जो कि एक सेंशल सॉंग था उस समय रनवीर बहुत छोटे थे जिस वज़ा से मैं आज सहज फील कर रही थी इसलिए मैंने निर्माता से कहा कि बच्चों को बाहर निकाल दे Bureau Report E24 हर वीडियो मिलेगा E24 पर तो फिर धमाकेदार इंटेटेन्मेंट के लिए जुड़े रही हमारे साथ और देखते रही है E24